नमस्कार दोस्तों, हर इंसान में कोई ना कोई प्रतिभा जरूर होती है, लेकिन लोग अक्सर इसे दूसरे जैसा बनाने में नष्ट कर देते हैं। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपना YouTube channel Geeta Gyan में। आज हम बात करने जा रहे हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों का 1 सितंबर दिन बुधवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और सिंह राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आपको बताएंगे सिंह राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसा रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो दोस्तों आज इस वीडियो में आय का संपूर्ण Rashifal बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी सिंह राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज बुधवार है, सरस्वती माँ का दिन है। कमेंट में दोस्तों जय सरस्वती माँ लिखें, सरस्वती माँ आपकी मनोकामना पूरी करें। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर करें और साथ ही साथ बेल आइकन ऑल पर दबाएं ताकि आपको आने वाले नोटिफिकेशन मिलते रहे। दोस्तों अब बात करते हैं आज के पंचांग की। 1 सितंबर 2021 दिन बुधवार, आज की तिथि है दसवीं, आज का नक्षत्र मृगशिरा नक्षत्र, पक्ष चल रहा है कृष्ण पक्ष। आज सूर्य उदय होगा सुबह पांच बज के पचपन मिनट पर और सूर्य अस्त होगा शाम छह बज के तैतालीस मिनट पर। दोस्तों आज का शुभ समय कोई भी नहीं और आज का अशुभ समय है सुबह ग्यारह बज के पचपन मिनट से दोपहर बारह बज के छियालीस मिनट तक रहेगा। और दोस्तों आज आपका लकी नंबर है 9 और शुभ रंग है सफेद, नीला और लाल। दोस्तों अब बात करते हैं आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं कि किसी बात का बुरा लगे तो इन दो चीजों को रखें ध्यान में और तभी करें फैसला, आपको बाद में पछताना नहीं पड़ेगा। आइए जानते हैं इनके बारे में। आचार्य चाणक्य के इस कथन का अर्थ है कि मनुष्य को हमेशा किसी भी बात को दो पहलू से सोचना चाहिए, फिर चाहे वो बात बड़ी हो या फिर छोटी, क्योंकि किसी भी बात का विचार करने से ही आप उसकी जड़ तक पहुंच सकते हैं। आचार्य चाणक्य का कहना है कि जो भी बात किसी ने कही है उसके एक पहलू पर कभी न सोचें, हमेशा दो पहलुओं पर विचार करने से ही आप उसके नतीजे तक पहुंच पाएंगे। आमतौर पर मनुष्य को उन लोगों की बातों का बुरा लगता है जो उनके दिल के बहुत करीबी हो, ये करीबी रिश्तेदार या फिर दोस्त भी हो सकते हैं। माता पिता और भाई बहनों की बातों को इंसान दिल पर नहीं लगाता। ऐसा इसलिए क्योंकि उनसे आपका रिश्ता न केवल दिल से है बल्कि खून से भी जुड़ा होता है। इंसान को ये भी यकीन होता है कि ये जो भी कहेंगे अपने हैं और अपनी भलाई के लिए कहेंगे। वहीं दूसरी तरफ यही बात रिश्तेदार और दोस्तों के मुंह से निकल जाए तो उसे सुई की तरह चुभ जाती हैं। कई बार पैसों का लेन देन या फिर किसी भी फैसले की वजह से आपके रिश्तेदारों से थोड़ी काना सुनी हो जाती है और आप उस वक्त यही कोशिश करते हैं कि आपका उनसे आमना सामना ना हो। कई बार ऐसा मौका आ जाता है कि आपको उनके फेस करना ही पड़ता है। ऐसे में कई बार रिश्तेदार या फिर दोस्त ऐसी बातें बोल देते हैं कि जो दिल को चीर देती हैं। इन बातों को कई बार बर्दाश्त करना भी मुश्किल होता है। ऐसे में चाणक्य का ये विचार आपकी मदद कर सकता है। चाणक्य ने अपने इस विचार में कहा है कि अगर व्यक्ति महत्वपूर्ण हो तो बात को भूल जाओ, अगर बात महत्वपूर्ण हो तो व्यक्ति को भूल जाओ। दोस्तों आपको चाणक्य नीति ज्ञान से कुछ अच्छा सीखने को मिला हो तो एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, अब बात करते हैं आज के Rashifal के बारे में। आज का दिन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, प्रभावशाली लोगों का सहयोग आपके उत्साह को दोगुना कर देगा। आज आप आसानी से पैसा इकट्ठा कर सकते हैं। लोगों को दिए पुराने कर्ज आज आपको वापस मिल सकते हैं या फिर किसी नई परियोजना पर लगाने के लिए आप धन अर्जित कर सकते हैं। आपके जीवन साथी की सेहत आपको चिंता में डाल सकती है। यात्रा के चलते रोमानी संबंध को बढ़ावा मिलेगा। चीजों के होने का इंतजार मत कीजिए, बाहर निकलें और नए मौकों की तलाश करें। आपके पास समय तो होगा, लेकिन बावजूद इसके भी आप कुछ ऐसा नहीं कर पाएंगे जो आपको संतुष्टि दे। आप अपने जीवन साथी के प्यार की मदद से जिंदगी की मुश्किलों को आसानी से सामना कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको बताएं, आपको मेहनत में सफलता मिलेगी, आपकी इच्छाएं पूरी भी हो जाएंगी, प्रमोशन मिलने के चांस भी बन रहे हैं। किसी भी तरह का मौका आप अपने हाथ से ना जाने दें। आप जिस काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको जरूरी मदद मिलती जाएगी। आप लोगों से अपने काम निकलवाने में बहुत हद तक सफल भी रहेंगे। ये दिन अच्छे से बीतेगा। आज आपकी सेहत सामान्य रहेगी। अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। साथ ही साथ आपको बताएं, आज का दिन आपके लिए फायदेमंद रहेगा। सोचे हुए काम शुरू करें। व्यवसाय में आपको आसानी, व्यवसाय में आपको अपनी मेहनत से उचित नतीजे हासिल होंगे। परिवार आपकी जरूरत और सहयोग के लिए साथ खड़ा नजर आएगा। घर पर मनोरंजन के अवसर प्राप्त होंगे। क्षमता से अधिक कार्य की जिम्मेदारियां ना लें। वाहन प्रयोग में सावधानी रखें। महामारी के दौरान आप बाहर का खाना पूरी तरह से बंद करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, साथ ही साथ आपको बताएं, कारोबार बढ़ाने के लिए आपको कुछ खास लोगों से मदद मिल सकती है। परिवार में लोगों के बीच ताना ताने का माहौल पैदा होगा। माता, संतान एवं जीवन साथी का स्वास्थ्य इस अवधि में थोड़ा खराब रह सकता है। जीवन साथी के साथ किसी रोमांचक स्थल की आपकी खुशियों को दोगुना कर सकती है। आपके करीबी आपके प्रेम संबंधों को तोड़ने की साजिश बना सकते हैं, इसलिए आपको थोड़ा सावधान रहना चाहिए। साथ ही आपको बताएं, नौकरी में आपको प्रमोशन मिलने के आसार हैं। छात्रों को पढ़ाई में मुश्किलें आएंगी, लेकिन आप चिंता ना करें। आप मेहनत करेंगे तो आपको मेहनत का फल अवश्य मिलेगा। साथ ही आपको बताएं, बिजनेस को आप और मजबूत बनाने की कोशिश करें, आपके यह प्रयास सफल भी रहेंगे। साथ ही साथ आपको बताएं, बातचीत के माध्यम से आज कई मामलों का हल व समाधान मिलेगा। अगर पुश्तैनी जमीन जायदाद संबंधी कोई काम रुका हुआ है तो आज उसको हल करने का उचित समय है। परिवारजनों के साथ किसी मांगलिक कार्य संबंधी योजना भी बनेगी। व्यर्थ के आरोप प्रत्यारोप जैसी बातों से दूर रहें, इससे ऊर्जा नष्ट होने के अलावा और कुछ हासिल नहीं होगा। अपनी आर्थिक परियोजनाओं का समाधान करने के लिए भी उचित समय निकालना जरूरी है। व्यवसाय में कुछ प्रतिस्पर्धी जैसी स्थिति बनेगी। व्यवसाय में कुछ प्रतिस्पर्धा जैसी स्थिति बनेगी, परंतु चिंता ना करें, आपकी सफलता निश्चित है। व्यवसाय बढ़ाने के लिए किसी के साथ साझेदारी करने का प्लान भी उचित रहेगा। नौकरी पेशा लोग अपने कार्यों के प्रति और ज्यादा ध्यान दें।
दोस्तों, साथ ही साथ आपको बताएं, अगर आप आज बाहर कहीं घूमने जा रहे हैं तो आप कोई वाहन ना चलाएं, इससे आपको थोड़ी हानि हो सकती है। जितना हो घर में ही रहें, आपका दिन अच्छा रहेगा। प्यार के प्रति आज आप थोड़े परेशान रह सकते हैं, क्योंकि आपको अपने प्यार को समझने की सलाह दी जाती है, इसलिए आप ध्यान रखें उनकी अच्छाइयों पर और उन पर। दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी लव लाइफ की। तो दोस्तों, आज परिवार के साथ मनोरंजन संबंधित कार्यों में समय व्यतीत होगा। प्रेम संबंधों में भी प्रेम संबंधों में भी नजदीकियां आएंगी। आपकी व्यस्तता के कारण परिवार का पूर्ण सहयोग रहेगा, उसकी वजह से आपके आपसी संबंधों में काफ़ी मधुरता आएगी और साथ ही साथ पति पत्नी के संबंध खुशनुमा रहेंगे, पर थोड़ा मनमुटाव भी रह सकता है। और साथ ही साथ शॉपिंग और मौज मस्ती में आज का समय व्यतीत होगा। प्रेम संबंधों को भी पारिवारिक स्वीकृति प्राप्त होगी। व्यवसाय और परिवार दोनों जगह तालमेल बना रहेगा, जिससे बेहतरीन वातावरण रहेगा और आप छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज कर दें, इससे आपके संबंधों में कभी कठोरता नहीं आएगी और आपके प्रेम संबंध काफ़ी मजबूत रहेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं आपकी हेल्थ की। तो दोस्तों, स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु ज़्यादा टेंशन लेने से आपके स्वास्थ्य पर इसका असर पड़ सकता है। साथ ही आपको बताएं, ब्लड प्रेशर नियमित रूप से चेक कराते रहें। साथ ही साथ आपको बताएं, आप अपने स्वास्थ्य को और भी अधिक अच्छा रखने के लिए आप अपने खान पान का ध्यान रखें और रोजाना योगा व्यायाम करते रहें। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन ऑल पर दबाएं ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहे।